हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ नारियल पाक की एक ऐसी रेसिपी जो बनाने में बहुत ही सिंपल है। ना इसके लिए हमें घंटों किचन में खड़े होना है, ना हमें इसके लिए किसी तरीके की कोई चाशनी वगैरह तैयार करनी है। ये बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए ये कच्चा नारियल लिया है और इस रेसिपी में आप नारियल के बूरे का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें क्योंकि इसका जो टेस्ट है वो कच्चे नारियल से ही अच्छा आता है। और अब इस नारियल को कस लेते हैं। तो इसे कसने के लिए हमें ये बारीक वाले साइड का यूज़ करना है, मोटे साइड से नहीं करना है, क्योंकि हमें बारीक कसा हुआ नारियल चाहिए। और हाँ, आप इस रेसिपी में नारियल को मिक्सी में ग्राइंड करने की गलती भी बिल्कुल ना करें क्योंकि इससे इसका स्वाद अच्छा नहीं आएगा। जब हम इस पाक को बनाते हैं और खाते हैं तो इसका जो नारियल का स्वाद होता है वो कसने से ही बहुत अच्छा आता है। तो चलिए अब इस नारियल को हम फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए देखिए मैंने एक मोटे तले की कढ़ाई चढ़ाई है और उसमें एक चम्मच देसी घी डाला। घी गर्म हो जाने के बाद हम इसमें अब ये कच्चा नारियल डाल देते हैं और गैस का फ्लेम लो कर लेंगे। लो फ्लेम पर ही हम इसे दो से ढाई मिनट तक फ्राई करेंगे और लगातार इसे चलाते जाएंगे। अब ये फ्राई हो चुका है तो मैं इसमें ये एक गिलास दूध डाल दे रही हूँ। और दूध डालने के बाद मैंने इसे चला लिया। मुझे थोड़ा दूध कम लग रहा है तो मैं इसमें आधा ग्लास दूध और डाल रही हूँ क्योंकि हमें इसे दूध में पकाना है। तो ये देखिए अब आप इसे एक बार मिक्स कर लीजिए और इस स्टेज पर आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर सकते हैं और साइड में अपना कोई भी दूसरा काम आराम से कर सकते हैं। इसलिए आप इसे मोटे तले के, के बर्तन में बनाएं ताकि आपको इसे बार-बार चलाना ना पड़े। और ये इसमें डालने के लिए ये मावा सेका जा रहा है, तो ये सत्तर ग्राम के लगभग मावा है। इसे अच्छी तरीके से सेक लेते हैं क्योंकि ये बाज़ार का मावा है। और ये देखिए इसमें उबाल आ गया है और इसे पकते हुए लगभग बीस पच्चीस मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। ये सौ ग्राम के लगभग चीनी है क्योंकि मावा जो है वो मीठा है इसलिए मैंने इसमें सौ ग्राम चीनी डाली है। अगर आप घर का बना हुआ फीका मावा यूज़ कर रहे हैं तो चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दीजिए या फिर आप जिस हिसाब से मीठा खाते हैं उसमें उतना मीठा डाल लीजिए।
और चीनी डालने के बाद देखिए चीनी पानी छोड़ती है तो इसका पूरा पानी हम सूखने देंगे। अब पानी सूख चुका है तो मैं इसमें ये मावा डाल रही हूँ। मावा सिकने के बाद मैंने गर्म ही कटोरी में रख दिया था तो ये चिपक गया है। तो देखिए इसको छुड़ा लिया मैंने और अब मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। अब इसे अच्छी तरीके से हमें नारियल के साथ मिक्स कर लेना है। लगातार चलाते हुए इसे हम नारियल में मिला लेंगे। अब ये बन कर के तैयार हो चुका है। तो अब लास्ट में हम इसमें डालते हैं एक चम्मच देसी घी। इस घी से क्या है कि इसमें अच्छी चमक आ जाएगी और इस घी को भी हम मिक्स कर लेते हैं। और अब ये पाक बन चुका है तो गैस बंद करने के बाद ही आप इसमें इलायची का पाउडर डालिए। ये छोटी इलायची का पाउडर है, इससे क्या है इसकी खुशबू अच्छी आती है। अगर आप इसे पहले डाल देंगे तो इसकी खुशबू नहीं आएगी अच्छी। और ये ये देखिए, ये पाक हमारा बन घर के तैयार है। आप चाहें तो इसे इस तरीके से थाली में भी जमा सकते हैं। और आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है। आप इसे बनाते हुए साइड में कोई भी दूसरा काम कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसे थाली में जमा दिया है। चाहे तो आप इसी तरीके से इसे बिना ड्राई फ्रूट्स के भी खा सकते हैं, या फिर आपके घर में जो भी ड्राई फ्रूट्स मौजूद हैं वो आप इसमें मिला लीजिए। मेरे पास बादाम है तो मैं इसे बादाम से गार्निश कर रही हूँ। और आप इस पाक को फ्रिज में रख दीजिए और जब ये जम जाए, ठंडा होकर के जम जाए तो आप इसे बर्फ़ी की तरह भी काट करके रख सकते हैं। इसे आप व्रत में बना करके खा सकते हैं या आपके नवरात्र के व्रत हो तो आप इसे बना करके फ्रिज में स्टोर करके रख लीजिए। ये चार पाँच दिन तक ख़राब नहीं होता है। और आप वर्किंग लेडीज़ हैं तो आप सुबह एक गिलास दूध के साथ इसे खा लीजिए और सारा दिन आपको यह काम करने की एनर्जी देगा। और अगर आप चाहें तो इसे लड्डू की तरह भी बांध करके रख सकते हैं। और जब बच्चों को मीठा खाने की इच्छा हो या आपको मीठा खाने की इच्छा हो तो आराम से आप एक लड्डू निकालिए और खाइए। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में सब्ज़ी पराठे के साथ भी रख सकते हैं। तो एक ही पाक से आप बर्फ़ी, लड्डू या फिर इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो देखा ना कितनी सिंपल और आसानी से बनने वाली कितनी टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी है ये। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अपने कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।